नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Jyotish Secrets. आज सूर्य ग्रहण है और शनि अमावस्या भी है, तो 4 दिसंबर को लगने वाला ये सूर्य ग्रहण कुछ राशियों को अगले 24 से 48 घंटे के अंदर ही खुशियां दे जाएगा, क्योंकि अगर हम क्योंकि यहाँ पर यह ग्रहण कई राशियों के लिए बहुत शुभ रहेगा, लेकिन 2-3 राशियां ऐसी हैं जिनको अगले 15 दिन तक संभल के रहना है। तो चलिए जानते हैं कि 48 घंटे के अंदर क्या खुशियां मिलेगी और किनको संभल के रहना है, ये ग्रहण क्यों इतना ज़्यादा खास है। सबसे पहली बात तो वृश्चिक राशि में यह ग्रहण लग रहा है और वृश्चिक राशि में इस समय सूर्य, बुध, चंद्रमा और केतु मौजूद हैं। तो चार ग्रह एक साथ, बुध, सूर्य, लेकिन केतु के साथ चंद्रमा ग्रहण दोष भी दे रहा है। ऐसे में क्या होगा आप लोगों का हाल अगले 15 दिन? तो चलिए शुरुआत करते हैं मेष राशि से। मेष वालों, कॉन्फिडेंस बढ़ेगा। अगले 15 दिन तक बातचीत में संतुलन बनाए रखें और अगले 48 घंटों तक आपके मानसिक शांति तो है, लेकिन स्वभाव में थोड़ा बहुत चिड़चिड़ापन है, क्योंकि ये ग्रहण थोड़ा सा निगेटिविटी तो दिया हुआ है आपके ऊपर। तो ऐसे में माँ के स्वास्थ्य का ध्यान रखें और धन बेवजह खर्च ना करें। जो चीज़ों की आवश्यकता नहीं है उन चीज़ों में धन खर्च करने के पहले दो बार सोच लें। जॉब करते हैं तो थोड़ा सा कार्य बढ़ेगा, लेकिन उसके बेनिफिट आपको कुछ दिन के बाद दिखेगा। तो ग्रहण चूंकि भारत में दिखाई नहीं देगा, लेकिन चलिए जानते हैं वृषभ राशि। मानसिक उलझने हैं आपके जीवन में, तो मानसिक शांति के लिए आपको प्रयास करना होगा। अगर आप जॉब करते हैं तो परिवर्तन भी होगा, तरक्की के नए अवसर भी मिलेंगे और इनकम भी बढ़ेंगे। पर कुछ मामलों में अपने स्वास्थ्य का ध्यान बनाए रखें तो अति उत्तम है। वैसे धार्मिक कार्यों में आपका रुझान बढ़ेगा, अपनों के साथ धर्म कार्य कीजिएगा, पर थोड़ा सा आपके जीवन में कष्ट भी है। धन तो आएगा, लेकिन दोस्तों का, मित्रों का साथ मिलेगा। मिथुन राशि, आपका शुक्र यहाँ पर आपको शुभ फल दे रहा है, तो ग्रहण के उतने दुष्प्रभाव नहीं है, तो आपका भौतिक सुख सुविधा बढ़ेगा, संगीत के तरफ रुझान बढ़ेगा। जॉब करते हैं तो कार्य क्षेत्र में परिवर्तन दिखते हैं, लेकिन विदेश यात्रा वगैरह के योग बने हुए हैं। लंबी दूरी की यात्रा से लाभ होगा, विदेश से लाभ होगा। और रोजमर्रा के जो कार्य हैं छोटे मोटे, अगर हम व्यवधान को छोड़ दें तो कोई खास यहाँ पे नहीं है, पर अपने जीवन साथी के स्वास्थ्य का थोड़ा सा ध्यान रखिएगा और खर्चे जरा कंट्रोल से कीजिएगा। जो कर्क वाले हैं, ये ग्रहण थोड़ा सा आपका कॉन्फिडेंस को कम कर रहा है, तो ऐसे में बेवजह के क्रोध से बचिए।
और बेवजह किसी भी चीज़ को लेकर टेंशन ना करें। वैसे थोड़ा सा बच्चों पर ध्यान रखें, नौकरी करते हैं तो आपके जो उच्चाधिकारी उनका साथ मिलेगा। हालाँकि आपके ऊपर काम का प्रेशर है, लेकिन शांत रहें, भाइयों का साथ मिलेगा, जीवन साथी के सहयोग से आप कुछ अच्छा कर पाएँगे। व्यापारी हैं तो आपके लिए बढ़िया है क्योंकि आप तरक्की कर लेंगे और आप में वो गुण है, कॉन्फिडेंस भी है। सिंह वालों, नौकरी में किसी मित्र के सहयोग से परिवर्तन हो सकते हैं, वैसे इनकम बढ़ेंगे। कार्य क्षेत्र में थोड़ा परिश्रम है, पर संतान की तरफ से कोई गुड न्यूज भी मिलेगा, दोस्तों का साथ मिलेगा। इस समय वाणी पर कंट्रोल रखना अति आवश्यक है और साथ ही क्रोध से बचिएगा। हालाँकि आपके राशि के स्वामी को ग्रहण लगाए, लेकिन फिर भी आपके ऊपर अच्छा फल है तो आपका धन बढ़ाएगा और लंबे समय से जो भी रुका हुआ काम है वो पूरा हो जाएगा। कन्या राशि, बेवजह के विवाद से बचें और परिवार की समस्याओं का भी ध्यान रखें। इस समय थोड़ा सा कष्ट तो है ग्रहण से, क्योंकि संतान के ऊपर भी आपको ध्यान रखना है। वैसे आपका कॉन्फिडेंस है बढ़ा हुआ, एकदम से आत्मविश्वास से भरपूर रहेंगे, लेकिन संतान सुख की भी प्राप्ति के योग हैं। संतान को कष्ट है, संतान के ऊपर ध्यान रखना है, लेकिन फिर भी यहाँ पर ध्यान रखना है। और मित्रों के साथ यात्रा वगैरह है, लाभ के अवसर आपको मिलेंगे, पर समय का फायदा आपको उठाना होगा। जो तुला वाले हैं, मन शांत दिखता है, परिवार की जिम्मेदारियां थोड़ी बढ़ेगी और इस समय कुटुंब के किसी बुजुर्ग वगैरह से धन आ सकता है। नौकरी के लिए जो प्रतियोगिता परीक्षा है, साक्षात्कार है वगैरह में आपको कार्यों में सफलता भी मिलेगी। और इस समय शासन, सत्ता, सरकार से लाभ होगा, आपके इनकम बढ़ेंगे, तो उसके लिए आप तैयार रहें। लेकिन आपका मन यानी मानसिक टेंशन बढ़ा हुआ है, इससे बचने के लिए रोज भगवान सूर्य को प्रणाम करके 27 बार गायत्री मंत्र पढ़े, टेंशन में कमी आएगी। वृश्चिक वालों, आपकी राशि पर ग्रहण लगा है, केतु भी बैठा है लग्न में जम के, तो मन की स्थिति चंचलता देगा, यानी एकदम से कभी लगेगा आप टेंशन में, कभी रो रहे हैं, कभी हंस रहे हैं, आपको समझ में नहीं आएगा हुआ क्या, यानी छने रुष्टा छने तुष्टा के भाव मन में होंगे। अपना स्वास्थ्य का थोड़ा ध्यान रखिएगा। ऐसे जॉब वगैरह में तरक्की तो कर ही जाएँगे, मन में थोड़ी सी जो निराशा और संतुष्टि का भावना है उनसे आपको बाहर खुद निकलना होगा। कार्य क्षेत्र में थोड़े बहुत परिवर्तन हो सकते हैं, थोड़ी सी कठिनाइयां हैं जीवन में, ध्यान रखना है आपको। जो धनु वाले हैं, आपके बुद्धि से जो आप कार्य कर सकते हैं वो कार्य आपके पूर्ण होंगे। हालाँकि कार्यों में व्यस्तता बढ़ेगी, खासकर जो विद्यार्थी हैं उनको सफलता मिलने के योग हैं। किसी धार्मिक स्थान पर अपनों के साथ यात्रा वगैरह के योग हैं। आत्मविश्वास भरा हुआ है, लेकिन शांत रहें, ओवर कॉन्फिडेंस से बचें, अति उत्साही होने से बचें, नहीं तो फिर फंस जाइएगा। और माँ से धन लाभ के भी योग हैं, थोड़े खर्चे परेशान करेंगे पर खर्चों से बाहर निकलने का प्रयास करें। मकर राशि, मन की चंचलता से आपको भी बचना है, क्योंकि तुरंत से आप एकदम से बहुत खुश, बहुत निराशा जैसी चीज़ें हैं दिमाग में, तो इनसे अगर आप बच जाते हैं तो फिर चीज़ें उतनी भी गड़बड़ नहीं हैं। घर परिवार में धर्म कार्य होंगे, शॉपिंग होंगे, शुक्र प्रधान यहाँ हो रहा है तो यकीनन आपके नए वस्त्र आभूषण जैसी चीज़ें आपको प्राप्त होगी। जॉब करते हैं तो तरक्की के अवसर भी मिलेंगे। स्वभाव में थोड़ा सा चिड़चिड़ापन है, आपको ध्यान रखना है और स्वास्थ्य के प्रति सचेत रहें। वैसे तो इस समय इनकम में थोड़े व्यवधान आएंगे, पर धीरे धीरे आ ही जाएंगे। कुंभ राशि, दाम्पत्य सुख तो बढ़ेगा और परिवार के साथ किसी यात्रा वगैरह पर भी जा सकते हैं। हालांकि खर्च बढ़ेंगे, जो भी आपके बैंक बैलेंस है उसमें कमी आएगी, पर सुखों पर खर्च होंगे। माँ के साथ रिश्तों को बेहतर बनाए रखें और क्रोध करने से बचें। इस समय किसी उच्चाधिकारी से मुलाकात हो सकती है। आपकी वाणी का वेट बढ़ेगा, वाणी का प्रभाव बढ़ेगा, तो इन चीज़ों का आपको फ़ायदा उठाना चाहिए, क्योंकि आपके लिए ग्रहण उत्तम है। छोटे मोटी चीज़ों को छोड़ दें तो। मीन राशि, कारोबार का विस्तार करने में आप सक्षम होंगे, आपके इनकम बढ़ेंगे, मित्रों का साथ मिलेगा, घर परिवार में सुख शांति है, किया गया परिश्रम का लाभ आपको मिलता रहेगा। लेकिन धैर्य में कमी आ रही है तो धैर्य बनाए रखें और इस समय यात्रा में कठिनाइयाँ आएंगी तो अगले पंद्रह दिन यात्रा करने से बचें। खान पान की तरफ रुचि है, माँ का साथ मिलेगा, स्वभाव में जिद्दीपन है जो आपको हानि कराएगा तो जिद छोड़ दें, वरना बुरी तरह फंस जाइएगा। तो अगर इन चीज़ों का आप ध्यान रख लेते हैं तो अगले 48 घंटे आप अगर बेहतर तरीके से गुजार पाते हैं तो बढ़िया है। देखिए, जीवन में प्रेम आएगा, लेकिन आपको आंखें बंद कर किसी पर भरोसा नहीं करना और अंतिम समय में यात्रा वगैरह भी टलेगी। क्या करें कि आपके लिए सब कुछ अच्छा हो? रोज कम से कम 27 बार गायत्री मंत्र जरूर पढ़ें। फिलहाल आपसे विदा लेंगे। हर हर महादेव। धन्यवाद।